देश में कोरोना वायरस के चलते पूरे प्रदेश में जारी कर्फ्यू से ज्वाली उपमंडल में जनता से पालन करवाने में पुलिस पूरी तरह से एक्शन के मोड में आ गई है। कर्फ्यू का सख्ती से पालन करवाया जा रहा है। उपमंडल ज्वाली में केवल मेडिकल स्टोर ही सुबह 9 बजे से लेकर 11 बजे तक खुले, जबकि दूध, सब्जी और किराने की दुकानें पूर्ण रूप से बंद रहीं। एसडीएम ज्वाली सलीम आजम, डीएसपी ज्वाली ओंकार चंद ने पुलिस टीम को साथ लेकर बाजारों की गश्त की। कोटला में भी पुलिस चौकी प्रभारी संजय शर्मा ने अपनी टीम के साथ क्षेत्र में गश्त की और इस दौरान जो भी व्यक्ति सड़क पर कर्फ्यू का उल्लंघन करते नजर आया, उससे दंड बैठकें दिलवाई गई। इसके तहत पहला रुझान कोटला बाजार में, दूसरा कुठेड़ और तीसरा सिहुनी पंचायत में देखने को मिला, जहां पर कर्फ्यू का उल्लंघन करने पर लोगों से दंड बैठकें निकलवा कर चेतावनी देकर छोड़ा गया। हालात ये रहे कि जो लोग गांव से दूध, दही और पनीर की सप्लाई देते हैं, उन्हें भी घर में रहने पर मजबूर होना पड़ा। एसडीएम ज्वाली सलीम आजम ने जनता से अपील की है कि जनता पूर्णतया कर्फ्यू का पालन करे तथा घर से बाहर ना निकले। अगर कोई कर्फ्यू का उल्लंघन करता पाया जाएगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ज्वाली से संजीव राणा की रिपोर्ट।